हाय एवरीवन, आज की वीडियो में हम skincare in 40s के बारे में बात करेंगे। तो अगर आप 40 प्लस हैं तो आपकी स्किन में क्या चेंजेस हो रहे हैं और किन बातों का ध्यान आपको अपने skincare routine में रखना है, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ताकि आपकी स्किन हेल्दी बनी रहे। तो skincare in 20s और 30s के बारे में हमने पहले बात की थी, जिन वीडियोज़ का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किया है तो वो आप देख सकते हैं। और अभी तक अगर आप वो 20s और 30s का skincare routine फॉलो कर रहे थे तो अब 40 एंड बियॉन्ड में आपको क्या skincare routine फॉलो करना है ताकि आपकी स्किन हेल्दी और ग्लोइंग रहे, वो मैं अब आपको बताती हूँ। ये डिस्कस करने से पहले सबसे पहले आपको ये समझना है कि 40s में या जैसे जैसे हम एज कर रहे हैं तो हमारी स्किन में क्या चेंजेस हो रहे हैं। तो देखिए, एज के साथ साथ हमारी स्किन ज़्यादा ड्राई हो सकती है, collagen loss होता है, स्किन थिन हो सकती है। तो ऐसा होता है कि स्किन में fine lines और wrinkles, झुर्रियाँ ज़्यादा नज़र आएँ और स्किन थिन होने की वजह से आसानी से pigmentation हो सकती है, सन बर्न हो सकता है, स्किन सैग हो सकती है collagen loss होने की वजह से। साथ साथ ही बोनी लॉस हो रहा है तो उसकी वजह से भी स्किन ज़्यादा sagging हो सकती है और आपको काफ़ी अलग प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करने पड़ेंगे ताकि आप ये एजिंग के साइंस को डिले कर सकें और ये pigmentation कम से कम हो। तो अब हम डिस्कस करते हैं सही skincare routine. सबसे पहले तो सही क्लेंज़र इस्तेमाल करना ज़रूरी है। आ, हो सकता है कि जो क्लेंज़र आप अभी तक इस्तेमाल कर रहे थे वो अब आपकी स्किन के लिए सही ना हो, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया स्किन धीरे धीरे ड्राई हो सकती है, स्किन का मॉइस्चर कंटेंट कम हो सकता है। तो आप आ, हल्के ग्लिसरीन बेस्ड या मिल्की क्लेंजर्स इस्तेमाल करें। आप हाइलुरोनिक एसिड बेस्ड क्लेंजर्स इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर स्किन में थोड़ी pigmentation है तो कम क्वांटिटी के ग्लाइकोलिक एसिड वाले फेस वॉशेस का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा मॉइस्चराइज़र लगाना ज़रूरी है और नॉर्मल मॉइस्चराइज़र्स आपको फ़ायदा नहीं करेंगे, तो ऐसे में आप हाइलुरोनिक एसिड या सेरामाइड बेस्ड मॉइस्चराइज़र्स लगा सकते हैं। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो हो सकता है कि हाइलुरोनिक एसिड और सेरामाइड्स के अलावा आपको ग्लिसरीन या फिर हो सकता है आपको पैराफिन बेस्ड मॉइस्चराइज़र्स लगाने पड़ें, जो काफ़ी अच्छे ऑयली होते हैं और लंबे समय तक आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रखेंगे और आपकी स्किन को उसको सफल बनाएंगे। तो अब मॉइस्चराइज़र और क्लेंज़र के अलावा आपको आ, सही प्रोडक्ट्स जो दिन में लगाने हैं वो मैं बताती हूँ। एंटीऑक्सीडेंट्स जो कि आप अभी तक लगा रहे होंगे, vitamin C, vitamin E, niacinamide, उनकी जगह आप विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट के साथ ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट जैसी चीज़ें लगा सकते हैं। तो ये सब चीज़ें जिनमें या फिर कोएंजाइम क्यू टेन हो, तो ये मॉलिक्यूल्स अब आपको लगाने हैं। ये वाले सिरम्स अगर आप लगाएं तो ये आपकी स्किन के लिए ज़्यादा अच्छे होंगे, मॉइस्चराइजिंग होंगे और इनमें कुछ एंटी एजिंग एडवांटेज भी है। तो coenzyme Q ten, green tea extracts और विटामिन सी, ये सब आपको लगाना है। अब इसके अलावा क्या वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो skincare in 40s में अलग है ट्वेंटीज़ और थर्टीज़ से, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप पेप्टाइड्स का इस्तेमाल करें। तो पेप्टाइड्स एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड है skincare routine के लिए 40s में। काफ़ी बार लोग सोचते हैं कि हम एंटी एजिंग के लिए तो रेटिनॉल लगा रहे हैं तो हमें पेप्टाइड्स की ज़रूरत नहीं है। आ, सबसे पहली चीज़ तो ये कि जो लोग रेटिनॉल नहीं भी लगा पा रहे वो भी पेप्टाइड्स लगा सकते हैं। दूसरी चीज़ ये कि काफ़ी पेप्टाइड सिरम्स ऐसे हैं जो आप दिन में लगा सकते हैं। तो पेप्टाइड्स क्या होते हैं? पेप्टाइड्स होते हैं प्रोटीन के कंपाउंड्स, अमाइनो एसिड्स, जो आपकी स्किन को फर्म बनाते हैं, कोलाजन बिल्डिंग में हेल्प करेंगे। और सबसे अच्छी बात कि कुछ पेप्टाइड्स आप दिन में भी लगा सकते हैं। तो आप विटामिन सी या ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट या कोएंजाइम क्यू टेन लगाने के बाद फिर आप अपने चेहरे पे सुबह पेप्टाइड सिरम्स लगाएं। और पेप्टाइड सिरम लगाने के बाद अब आ, सबसे ज़रूरी स्टेप वो है सनस्क्रीन। तो अगर आप घर के अंदर हैं तब भी सनस्क्रीन लगाना है और बाहर जा रहे हैं तब तो सनस्क्रीन लगाना ज़रूरी है ही। सही सनस्क्रीन लगाना है, बार बार सनस्क्रीन लगाना है और बहुत ज़्यादा धूप में है तो आपको फिज़िकल सनस्क्रीन लगाना है। तो सबसे पहले फेस वॉश, उसके बाद विटामिन सी या कोई अच्छा एंटीऑक्सीडेंट जैसे कोएंजाइम क्यू टेन, उसके ऊपर आप पेप्टाइड सिरम लगाएंगे जो आपका एंटी एजिंग सिरम है जो एजिंग को प्रिवेंट करेगा, और उसके ऊपर आप सनस्क्रीन लगाएंगे। और अब हम बात करते हैं, इसके बाद आपने मेकअप कर लिया और अब हम बात करते हैं नाइट में skincare routine की। तो फिर से फेस वॉश करना है, अगर मेकअप किया है तो जैसे मैं हर बार कहती हूँ डबल क्लेंजिंग करनी है, जिसका मतलब है कि मेकअप रिमूवर से फेस को अच्छे से क्लीन करके उसके बाद आप अपने फेस वॉश से फेस वॉश करेंगे। और इसके बाद आपको सिरम्स लगाने हैं। सिरम आपके स्किन के कंसर्न्स के हिसाब से होंगे। इसमें आप रेटिनॉल बेस्ड सिरम्स लगा सकते हैं और रेटिनॉल तो अच्छा एंटी एजिंग है ही, और लेकिन जो लोग रेटिनॉल नहीं लगा सकते वो पेप्टाइड सिरम्स या हाइलुरोनिक एसिड बेस्ड सिरम्स रात को लगा सकते हैं। और अगर आपको pigmentation के कंसर्न्स हैं तो मैं सजेस्ट करती हूँ कि आप alternate day retinol, hyaluronic acid और ग्लाइकोलिक एसिड बेस्ड सिरम्स ये सब आप ऑल्टरनेट डे लगा सकते हैं। स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप स्ट्रॉन्ग परसेंटेज की ग्लाइकोलिक एसिड ना लगा के हल्की स्ट्रेंथ से शुरू करें। अब ऑल्टरनेट डे रेटिनॉल और ग्लाइकोलिक एसिड तो आप लगा ही रहे हैं, साथ में अंडर आई क्रीम्स लगाना बहुत ज़रूरी है। अंडर आई क्रीम में रेटिनॉल बेस्ड क्रीम्स लगा सकते हैं अगर fine lines और wrinkles के कंसर्न हैं। अगर बहुत ड्राइनेस है तो हाइलुरोनिक एसिड और कोएंजाइम क्यू टेन भी बहुत इंपॉर्टेंट कंपाउंड है अगर आपको आँखों के डार्क सर्कल्स के कंसर्न है, क्योंकि ये भी बहुत अच्छा है pigmentation और fine lines और wrinkles के लिए। तो जो लोग retinol based serums under eye serums नहीं लगा सकते, वो हाइलुरोनिक और कोएंजाइम क्यू टेन के अंडर आई क्रीम्स लगा सकते हैं। और जैसा मैं हर बार बताती हूँ, अगर आपको डार्क सर्कल्स बहुत ज़्यादा हैं और fine lines और wrinkles का उतना कंसर्न नहीं है, तो हाइलुरोनिक एसिड और कोएंजाइम क्यू टेन और रेटिनॉल के बजाय आप विटामिन के और vitamin C based under eye creams का इस्तेमाल करें। अगर आपको अंडर आई बैग्स हैं तो उसमें आप caffeine based under eye creams इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कैफ़ीन के अंदर ये प्रॉपर्टीज़ हैं कि वो वाटर रिटेंशन को कम करेगा और आँखों के नीचे की स्वेलिंग को कम करेगा। अब अंडर आई क्रीम्स के अलावा फिर आप एक सही मॉइस्चराइज़र लगा सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि अगर स्किन ड्राई हो रही है तो शायद आपके लिए glycerin based moisturisers, hyaluronic acid based moisturisers या सेरामाइड बेस्ड मॉइस्चराइज़र सही रहेंगे। अब ये सब तो हमने skincare routine की बात कर ली, लेकिन इसके अलावा हम कुछ सप्लीमेंट्स की भी बात करेंगे, क्योंकि इस समय ये सही टाइम है कुछ सप्लीमेंट्स लेने का। तो कोलेजन सप्लीमेंट, जैसा कि मैं हर बार कहती हूँ, कोलेजन सप्लीमेंट्स कोलेजन बिल्डिंग में हेल्प करते हैं, तो वो सप्लीमेंट्स आप शुरू कर सकते हैं अगर आपने 30s में शुरुआत नहीं की है। और जैसा कि मैं हर बार कहती हूँ, कोई भी एक पर्टिकुलर सप्लीमेंट लंबे समय तक लेने की बजाय हम अलग-अलग सप्लीमेंट्स दो-दो महीने के लिए लें तो हमें हर तरह के सप्लीमेंट्स के एडवांटेजेस अपनी स्किन में नज़र आएंगे। तो आप कोलेजन सप्लीमेंट्स के अलावा विटामिन ई के supplements, coenzyme Q ten supplements, curcumin यानी हल्दी के टैबलेट्स, ये सब भी ले सकते हैं। तो इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आपको कोई विटामिन डेफिशिएंसी है, विटामिन डी अगर आप घर में ज़्यादा रह रहे हैं तो विटामिन डी भी आपको लेना हो सकता है। तो ये इम्पॉर्टेंट विटामिन सप्लीमेंट्स के लिए आ, ये सही रहेगा कि आप अपना ब्लड टेस्ट करवा के उसके बाद ये सप्लीमेंट्स लें। ओमेगा थ्री सप्लीमेंट अच्छा रहेगा इस एज में लेने के लिए। अब इस सब के अलावा हम हेयर के बारे में भी बात करेंगे। तो जैसे जैसे हम एज करते हैं तो हमारे बाल ब्रिटल हो जाते हैं, हमारे बाल आसानी से टूटेंगे, झड़ेंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा हेयर केयर प्रोडक्ट्स इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर आप हेयर स्टाइलिंग प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ऐसे में भी ये हो सकता है कि आपके बाल बहुत डैमेज्ड हों। ऐसे में मैं सजेस्ट ये करूँगी कि आप बहुत ज़्यादा केमिकल ट्रीटमेंट्स ना करवाएं जिनसे आपके बाल उतने डैमेज ना हों। और दूसरा मैं सजेस्ट करूँगी कि अगर प्रोडक्ट बिल्डअप बहुत ज़्यादा हो रहा है तो क्लैरिफाइंग शैम्पूज़ का इस्तेमाल करें। क्लैरिफाइंग शैम्पूज़ ये शैम्पूज़ हैं जिनमें सैलिसिलिक एसिड होता है, तो ये प्रोडक्ट बिल्डअप होने नहीं देती, तो ये शैम्पूज़ काफ़ी अच्छे रहेंगे अगर आप बहुत ज़्यादा हेयर स्टाइलिंग प्रोडक्ट्स इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके अलावा अपनी डाइट में अगर आप प्रोटीन अच्छा रखेंगे तो वो आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा। और अगर फिर भी काफ़ी हेयर फॉल हो रहा है तो आप अपने dermatologist को कंसल्ट कर सकते हैं। तो एज रिलेटेड हार्मोनल चेंजेस होने की वजह से जो हमारी स्किन में pigmentation होती है या हेयर फॉल होता है, उसके लिए भी बहुत ज़रूरी है कि सही समय पे हम dermatologist को कंसल्ट करें ताकि वो हार्मोनल इश्यूज़ को सॉल्व किया जा सके। इसके अलावा एडवांस ग्लाइकेशन एंड प्रोडक्ट्स, ये ए जी ई, ये कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो हम कुछ हम अगर प्रेजर्वेटिव वाला फूड कंज्यूम कर रहे हैं इतने सालों से, अगर हम फ्राइड फूड बहुत ज़्यादा खा रहे हैं, तो इन सब चीज़ों से ऐसा होता है कि एडवांस ग्लाइकेशन एंड प्रोडक्ट्स हमारी बॉडी में अक्यूमुलेट होते रहते हैं और फिर वो आसानी से एलिमिनेट नहीं हो पाते क्योंकि हमारी बॉडी का मेटाबॉलिज्म भी एज के साथ साथ कम होता है। तो ऐसे में ये बहुत ज़रूरी है कि हम अच्छे एंटी एजिंग प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करें और सही खाना खाएं ताकि हमारे आगे एडवांस ग्लाइकेशन एंड प्रोडक्ट्स यानी ए जी ई उतना हमारी बॉडी में अक्यूमुलेट ना हो। और एज के साथ साथ हार्मोनल इश्यूज़ ठीक होने बहुत ज़रूरी हैं। तो काफ़ी बार इंसुलिन रेजिस्टेंस जो एज रिलेटेड होती है या काफ़ी बार ऐसा होता है कि आपके चेहरे पे कुछ बहुत ज़्यादा pigmentation आ रही है, तो ये हो सकता है कि एज के साथ साथ कुछ हार्मोनल इश्यूज़ डेवलप हो रहे हों जिनके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने dermatologist को कंसल्ट करें। अगर बहुत ज़्यादा स्किन इश्यूज़ हैं तो हो सकता है ये सही टाइम है कि हम कुछ प्रोसीजर्स भी शुरू कर सकते हैं, जैसे कि हम कुछ लेज़र्स कर सकते हैं, जो लेज़र्स काफ़ी अच्छा एंटी एजिंग इफ़ेक्ट आपके चेहरे पे लाएंगे। हम कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, कुछ ऐसे टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे स्किन बहुत ज़्यादा हाइड्रेटेड रहे, नरिश रहे। काफ़ी बार ऐसा होता है कि 40s में सिर्फ स्किन के प्रोडक्ट्स चेंज करने से ही हम अपनी स्किन को ठीक नहीं रख पाएंगे। तो अगर बहुत ज़्यादा fine lines और wrinkles हैं तो आप बॉटुलिनम टॉक्सिन इंजेक्शंस के बारे में सोच सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा sagging है तो आप कुछ लंच टाइम प्रोसीजर्स जैसे थ्रेड लिफ्ट के बारे में कंसिडर कर सकते हैं या फिर आप फिलर्स करवा सकते हैं जिससे कि आपके एजिंग कंसर्न्स आसानी से हैंडल हों। Pigmentation के लिए भी, स्टबर्न pigmentation के लिए क्यू स्विच लेज़र्स आप करवा सकते हैं। कुछ बहुत अच्छे मेडीफेशियल्स हैं जो आप करवा सकते हैं जिससे कि आपकी स्किन अच्छी बनी रहे। मेडीफेशियल्स अलग अलग तरह के होते हैं और इस पर भी मैंने एक अलग वीडियो बनाई है जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करेंगे। तो आप अपनी स्किन के कंसर्न्स के हिसाब से और अपने बजट के हिसाब से सही मेडीफेशियल्स इस टाइम पे शुरू करके भी अपनी स्किन को काफ़ी अच्छा रख सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी। स्किन और हेयर से रिलेटेड और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके।